तो मेरा सवाल प्रधान मंत्री जी से और simple सवाल है प्रधान मंत्री जी आपकी foreign trips पे अधानी जी और आप कितने बार एक साथ गए? अधानी जी, how many times did you travel together with अधानी जी? मेरा प्रधान मंत्री जी से दो तीन सवाल है पहले पहले अदानी जी के हवाई जहाज में मोदी जी जाते थे अब मोदी जी के हवाई जहाज में अदानी जी जाते हैं पहले लोकल मामला था फिर नैशनल मामला हो गया उसके बाद इंटरनाशनल मामला हो गया अदानी जी के लिए बोरिस जॉंसन का बेटा काम करता है आपको पता नहीं मालू है या नहीं मालू भाई भाई सॉरी नहीं बेटा भी भाई भाई काम करता है तो ये मामला पहले गुजरात का मामला था फिर ये हिंदुस्तान का मामला हुआ अब यह international मामला हो गया है तो मेरा सवाल प्रदान मंत्री जी से और simple सवाल है प्रदान मंत्री जी आपके foreign trips पे अदानी जी और आप कितने बार एक साथ गए अदानी जी how many times did you travel together with अदानी जी how many times did अदानी जी join you later on a visit how many times did अदानी जी travel to a country immediately after you did and in how many of these countries after you visited did अदानी जी get a contract also an important question जरूरी सवाल अदानी जी ने BJP को पिछले 20 साल में कितने पैसे दिये हैं इलेक्टोरल बॉंड्स में कितना पैसा दिया है इलेक्टोरल बॉंड्स में कितना पैसा दिया है सर फटम करने दीजिए सर और बहुत बहुत सुन्दर तरीके से बहुत सुन्दर तरीके से मैं इतना इतना कहने चाहता हूँ राहूल जी राहूल जी अभी आप सीनर एंपी हो गए है आप एक सीनर एंपी हो चुके है हम लोग एक्सपेक्ट करते हैं कि इस सदन का सबसे होने के नाते जो भी बाते आप करेंगे जो भी बाशन देते हैं हम लोग इस सदन में इस सदन के अंदर में जो भी बात कही जाती है पुरा घंबीरता के साथ प्रमार के साथ कह जाना चाहिए यह परंपरा है और रहूर जी ता कहा कि परदान मंतरी भी जेइस गुनने जाते हैं तो मैंने आज मैंने आज वो जो युवाव ने मुझे सवाल पूचा था कि अधानी जी की इतनी बिजनेस आक्यूमन कहां से आई इतने अलग अलग सेक्टर्स में अधानी जी ने कैसे success प्राप्ट की अदानी जी के बारे में पूरी दुनिया को study करनी चाहिए Harvard University को study करनी चाहिए कि politics के बीच में और business के बीच में कैसा रिष्टा होता है India is a case study and Prime Minister Narendra Modi should be given a gold medal in this Now, बहुत अच्छी तरहे, बहुत अच्छी तरहे, BJP के जो पिछले speaker थे उन्होंने मेरे भाशन को encapsulate किया मेरे लिए बहुत अच्छी तरहे आपने, जो मैं सोच रहा था आपने उससे और भी अच्छी तरीके से बोल दिया Coming together is a beginning, keeping together is progress, working together is success Adani ji and Narendra Modi ji, thank you